Hello guys, welcome to motoroctane. मैं आपके लिए नॉर्मली जब वीडियो लेके आता हूँ तब एक बहुत बढ़िया सीनरी में गाड़ी खड़ी होती है और आप हमारे साथ एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। बट रियलिटी ऑफ लाइफ ये है कि हम सबसे ज़्यादा टाइम तो ऐसे सड़कों पे रहते हैं और ट्रैफिक में फंसे रहते हैं। तो आज हम आपके लिए एक वीडियो लाए हैं जहाँ पे हम एक गाड़ी एक्सपीरियंस करने वाले हैं जो ये सिचुएशन में हमें हेल्प करने का दावा करती है। सो लेट्स सी। सो यहाँ पर जो हमारे पास गाड़ी है उसका ओवरऑल फर्स्ट इंप्रेशन कैसा है, क्योंकि जैसे ही आप इसे देखते हैं, yes it's a small car, footprint जो है इसका काफ़ी छोटा है। We talk about sub four metre cars, यहाँ पर एक गाड़ी है जिसकी ओवरऑल लेंथ सब थ्री मीटर्स है। अगर हम विड्थ की बात करें अराउंड 1.5 मीटर्स एंड हाइट जो है 1.6 मीटर्स के अराउंड आपको मिलती है। ग्राउंड क्लियरेंस जो है 165 mm है। तो ये थे इसके ओवरऑल डायमेंशंस। अगर मैं बात करूँ ओवरऑल जो फर्स्ट इंप्रेशन है कि फ्रंट हो गया, साइड हो गया या रियर हो गया, सब जगह से ये गाड़ी में फ्यूचरिस्टिक एलिमेंट्स ज़रूर हैं। Design जो है काफ़ी हद तक कॉन्सेप्ट कार का जो लुक आता है वो ज़रूर देता है। डिटेल में अगर मैं आपको बताऊं, सबसे पहले फ्रंट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके पास एक बड़ी डे टाइम रनिंग लाइट है, उसके नीचे आपका एमजी का लोगो है। वो लोगो जो है वहाँ पर ही आपका सॉकेट भी है, जिसे अगर आप खोलेंगे तो आपका चार्जिंग पोर्ट वहाँ पर आपको मिल जाएगा। फास्ट चार्जिंग नहीं, स्लो चार्जिंग ही मिलती है आपको इसमें। तो 80% ऑलमोस्ट 5 आवर्स में एंड फुल 100% चार्ज जो आपको मिलता है गाड़ी का वो है 7 आवर्स में। साइड में अगर हम देखेंगे फ्रंट के तो आपके पास आपकी वर्टिकली स्टैक्ड एलईडी लाइट्स आ जाती है। टर्न इंडिकेटर जो है वो नीचे बॉटम पे बम्पर पे मिलता है आपको, और नीचे ग्रिल भी आपको जो है कूलिंग के लिए मिल जाती है। जो ओवरऑल फ्रंट का लुक है वो मुझे काफ़ी हद तक अच्छा और फ्यूचरिस्टिक लगा है। साइड की तरफ बढ़ते हैं और जैसे मैंने आपको यहाँ पे बता दी लेंथ जो है गाड़ी की and at the same time जो व्हील बेस है, व्हील बेस जो है अराउंड टू, uh, 2000 mm जो है व्हील बेस है इस गाड़ी का। एंड ओवरऑल जो लुक साइड से आता है कि आप बोलोगे एक ही चीज़, इट लुक्स डिफरेंट। यहाँ पर आपके पास जो एलिमेंट्स है आप देख सकते हैं, बड़ा विंडो है, बड़ा दरवाज़ा है, इंग्रेस एग्रेस जो है काफ़ी अच्छी हो जाती है, जिसकी वजह से आपका दरवाज़ा आप देखेंगे एक साइडवेज ऐसे खुलता है। That's quite cool. Other than that आप देखेंगे ये जो दूसरा ग्लास है पैसेंजर्स का वो एक ज़्यादा लंबा ग्लास है। पीछे आपको इलेक्ट्रिक की बैजिंग मिल जाती है, पियानो ब्लैक आपको जो है आगे मिरर मिलता है, और आप देखेंगे उसमें एक क्रोम स्ट्रिप है जो आगे का जो हुड है उसको कनेक्ट करती है। So a lot of symmetry going on. Tyres अगर आप देखेंगे आपको स्टील व्हील ही मिलते हैं, उसके ऊपर आपको व्हील कैप आपका मिल जाता है क्रोम एंड ब्लैक फिनिश के साथ यहाँ पर विद दिस कलर। ऑब्वियसली जो आपके पास कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस है वो आपको बहुत कुछ दूसरा भी दे देते हैं।
अब यहाँ पर रियर में आपके पास जो है एक अगेन डिस्टिंक्ट लुक है। सबसे पहली चीज़ जो आपकी आंखों को ग्रैब करेगी is the connected LED tail lamp जो रन करती है across the width of the car. तो ये एक काफ़ी कूल फीचर है। उसके अलावा आप देखेंगे कि यहाँ पर जो ऊपर स्पॉइलर है वो कैसे एक्सटेंड करता है to the same height and design of the roof, and ऐसा लगता है just jutting out of the roof, एक इंटीग्रेटेड स्पॉइलर का लुक देता है ये। ऑल्सो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके पास जो आपका डिफॉगर है, वाइपर आपको नहीं मिलेगा, हाई माउंटेड टेल लैंप है, एमजी का लोगो है, कॉमेट की बैजिंग है, ईवी की बैजिंग आपको यहाँ पे नीचे मिल जाती है एंड इंटरनेट इनसाइड लिखा हुआ मिलता है। आपके जो मेन टेल लैंप्स है, जो फ्रंट की हेडलाइट्स का Design है, उनसे ही काफ़ी हद तक रिजेंबल करते हैं, वर्टिकली स्लैटेड आपको मिलते हैं ये एलईडी टेल लैंप्स भी। अब यहाँ पर बूट देखते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर विद the 2nd Row आप आपके पास रियली कुछ ज़्यादा स्पेस है नहीं, बट ऑनेस्टली यहाँ पर आप कुछ रखेंगे भी नहीं क्योंकि आपके पास सिर्फ यहाँ पर स्पेस है for your portable charger and आपके जो टूल्स हैं, पंचर रिपेयर किट, वो सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। सीट्स जो हैं 50-50 स्प्लिट के साथ फ्लैट फोल्ड हो जाती हैं, तो अगर आपको अगर कुछ बड़ा सामान रखना है आप वो भी रख सकते हैं। ये उनके लिए है जो एक बैग लेके जा रहे हैं, ऑफिस टिफिन लेके जा रहे हैं, वो यहाँ पर पीछे या आगे अपनी सीट पे सामान रख सकते हैं easily and they can travel to work. But अगर जैसे आप मैंने आपको दिखाया फोल्ड करेंगे तो आप इसे सामान रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे अंदर जैसे ही आते हैं, this is an interior that will change your mind, क्योंकि शायद अगर आपको गाड़ी बाहर से इतनी इंप्रेसिव ना लगे, you might think that it could have been a little bit more exciting. यहाँ पर interior really picks up the game, क्योंकि मेरे हिसाब से जो ये गाड़ी का साइज है या इसका पर्पस है उसके हिसाब से this is a fantastic interior. आपके पास ये दरवाजे के अगर मैं बात कर लूँ, on a car that is this narrow the door pads are seemingly so wide. अपना हाथ आराम से रेस्ट कर सकते हो while driving this car here. The door pads are heavy as well. उसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पे आपका soft touch material arm rest पे और साइड में है। ये व्हाइट कलर का पैनल कितना फ्यूचरिस्टिक और एक कॉन्सेप्ट कार से उठाया हुआ लगता है। एंड ऑब्वियसली ये पैनल का कलर भी आप चेंज कर सकते हो कस्टमाइजेशन ऑप्शंस में। नेक्स्ट डैशबोर्ड देखें तो आप देखते हो यहाँ पर आपके पास डुअल टोन नेचर है, ऊपर ग्रे है, फिर यहाँ पे बेज आ जाता है, फिर सिल्वर एंड ब्लैक टचेस आपको जो सेंटर कंसोल के और एयर वेंट्स के वो मिल जाती है। But on the corner of the dashboard आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पे दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं जिनके पीछे वेंट्स हैं, तो एक तरह से your cup holder is cooled also and at the same time आपके पास स्पेस भी है वहां पर कुछ सामान दूसरी रखने की। और ये जो कलर है इनका ये भी चेंज होता है। बाय the way गाड़ी में ABS, EBD, दो एयरबैग्स आपको मिल जाते हैं। बट उसके अलावा अगर मैं बात करूँ ESP, vehicle stability management वगैरह, वो सब नहीं है इसमें। तो 10 इंच की आपको यहाँ पर इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलती है जो पेयर्ड है दो स्पीकर्स के साथ। The quality is really good, even though there are only two speakers in this cabin. ये कैबिन का साइज छोटा है तो इट्स इनफ। क्वालिटी अच्छी है, लाउडनेस इज परफेक्ट एंड काफ़ी क्रिस्प है। आपके पास wireless Android Auto, Apple CarPlay आ जाता है। इसका जो रिवर्स पार्किंग कैमरा है वो दे-, बता देता हूँ, you get it and it's quite clear during the day. Dynamic guidelines आ जाती हैं एंड काफ़ी बढ़िया दिखता है। मैंने जैसे बताया फ्रंट का, अ, कैमरा का भी यहाँ पे ऑप्शन है जैसे हमने देखा, बट वो इंडिया में नहीं मिलने वाला है आपको। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है लेफ्ट साइड है, वहीं पर आपके पास काफ़ी सारा यूजेज है ऑफ द कंट्रोल्स। आपके पास वहाँ पे वोल्ट, करंट, आपके ट्रिप मीटर्स, ओडोमीटर्स, आपके जो भी, अ, मोड्स चेंज होते हैं वो सारे यहीं दिखते हैं। जो राइट हैंड साइड है जहाँ पे स्पीडोमीटर, रेंज, बैटरी परसेंटेज वो सब कुछ है। और बीच का जो पार्ट है वहां पर सिर्फ आपका जो एमजी की कार का, अ, आइकन आता है वो ही दिखता है। और जब मैं ब्रेक दबाता हूँ तो वो जो गाड़ी है छोटी सी बनी हुई वो भी ब्रेक लाइट्स जो है उसके भी ऑन होते हैं। That's quite good attention to detail, but I think थोड़ा और यूटिलाइजेशन ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का हो सकता था। जो स्टीयरिंग व्हील है is a leather wrapped steering wheel. आपके पास यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों तरफ, अ, कंट्रोल्स है। इस साइड पर आपके पास जो कंट्रोल्स हैं they are for, uh, instrument cluster, और साइड में जो कंट्रोल्स राइट पे हैं वो आपके मीडिया कंट्रोल्स है। पीछे आपके वाइपर के स्टॉक्स आपको मिल जाते हैं, हेडलाइट के stock, no auto headlamp by the way in this car. तो आपके पास जैसे ग्लव बॉक्स नहीं है, बट जैसे मैंने बताया आप अपनी ड्रिंक फिर भी कूल रख सकते हैं कप होल्डर में रख के। आपके पास यहाँ पर नीचे एक शेल्फ है जहाँ पे आप सामान रख सकते हैं। But the biggest storage space actually यहाँ पर जो गाड़ी में है is in the massive door pads. यहाँ पर जो दरवाजे हैं वो आपके काफी बड़े और डोर पैड के अंदर आपके पास काफी स्पेस है। आप बड़े-बड़े लैपटॉप्स रखना चाहते हैं, बॉटल्स मल्टीपल रखना चाहते हैं, सामान रखना चाहते हैं, कुछ भी आप वो इजीली वहां पे रख सकते हैं। अब मैं आपको बत-, बता देना चाहता हूँ कि आपकी जो पावर विंडोज के स्विचेस हैं वो यहाँ पर बीच में आपको सेंटर कंसोल में मिलते हैं। यहाँ पर नीचे आपको एक डायल भी मिलता है जहाँ पर आप बेसिकली अपना रिवर्स, न्यूट्रल, Drive के आपको मोड्स मिल जाते हैं, और एक चार्ज मोड है जिसमें आप उसको अगर रखेंगे तो, अ, गाड़ी जो है आप यूज़ कर सकते हैं अंदर बाहर जाने के लिए। एक्सेसरी मोड पे रख सकते हैं तो फैन चालू रहेगा गाड़ी का, and at the same time जो गाड़ी है वो, अ, चार्जिंग के टाइम पे हिलेगी नहीं जब तक वहाँ से सॉकेट में से आप चार्जर अनप्लग नहीं करते। जो हैजर्ड लैंप्स का स्विच है वो यहाँ पे आपको ऊपर मिलता है। Time to get into the 2nd Row. एक ही लीवर है, उसको ऐसे प्रेस करके आगे पुश करना है and you have enough space to get into the car. तो यहाँ पर अगर मैं ये सीट कंफर्ट के लिए भी एडजस्ट करता हूँ, आप देख सकते हैं मेरे पास कितनी स्पेस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास नी रूम कितना है, हेड रूम जो है वो काफ़ी डिसेंट है यहाँ पे। At the same time I have a big glass area, जो एक काफ़ी अच्छी चीज़ है जब आप पीछे ऐसी छोटी सी जगह में ट्रैवल कर रहे हैं। ऑब्वियसली फ्लोर की जो हाइट है वो काफ़ी है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हाई सपोर्ट है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। दो एडल्ट्स बैठ सकते हैं यहाँ पे मुझ जैसे।
But for short distances I don't think people will want to sit here for a long time. 2nd Row में एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो सीट बेल्ट आपको मिलती है वो पहननी ज़रूरी है, क्योंकि 2nd Row में सीट बेल्ट पहननी ही चाहिए। But in the MG Comet अगर आप पीछे बैठे हो, सेंसर यहाँ पर भी है और गाड़ी अलार्म ऑन करती है, बजती रहती है कि आपने पीछे सीट बेल्ट नहीं पहनी। अब चलाते हैं इस गाड़ी को, सिंपली अनलॉक कीजिए, let's get inside and चाबी रख देता हूँ मैं यहाँ पे। अब बहुत यहाँ पर ना कन्वीनियंट है, एक बार आप यूज टू हो गए, क्योंकि जैसे ही मैंने ब्रेक पेडल दबाया the car is on. Yes, कोई इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन किसी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे लगाते सीट बेल्ट, अब गाड़ी को डालते हैं Drive में, हैंड ब्रेक को नीचे, इंडिकेटर देते हैं and we can just easily set off. तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर जो है आपको मिलता है एक 17.3 किलोवाट आवर बैटरी पैक, जो एक इलेक्ट्रिक मोटर के साथ पेयर्ड है। जो इलेक्ट्रिक मोटर है वो 42 P S of power, 110 N M of torque produce करता है। जो बहुत सारे लोग देख के ये बहुत छोटी सी गाड़ी है, गैजेट है, क्या है ये सोचते हैं। मैं बोलूँगा इस कार लाइक, क्योंकि यहाँ पर जो, अ, सेटिंग ऑफ का जो मोशन है या फिर आपका जो स्टीयरिंग व्हील का फीडबैक है, हर चीज़ है, ये एक प्रॉपर कार की तरह ही फील करता है। जो बहुत लोगों के दिमाग में चलता होगा कि ये कैसी फील करते हो कि क्वाड्रिसाइकिल होता था बजाज का, जैसे कि क्यूट है, या फिर और भी दूसरी छोटी-छोटी गाड़ियाँ होती थी। वहाँ पर आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, it drives like a normal car only. In fact ज़्यादा सिटी ड्राइविंग की तरफ ओरिएंटेड है, जैसे कि इसका स्मॉल जो फुटप्रिंट है उससे आपको समझ आता है। पहली चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी है यहाँ पर इन सिटी ड्राइविंग इसकी एनवीएच लेवल्स एक छोटी गाड़ी के जो है उस पर काफ़ी फोकस किया गया है। तो जो रोड नॉइज़ है, यहाँ बाहर के ट्रैफिक की आवाज़ है, वो यहाँ पर अंदर ज़्यादा नहीं आती है। दूसरी चीज़ जो है सस्पेंशन भी जो है it's a little bit on the firmer side. तो आप यहाँ पर जो है जब चला रहे हैं गाड़ी, वहाँ पे खड्डे जो आते हैं रोड में, अनइवन सर्फेसेस जो आती हैं, वहाँ पर ज़्यादा पता नहीं चलता। The true test is right ahead here now. Traffic, traffic में ये गाड़ी एक जगह पे तो एक्सेल करती है कि नॉर्मली जो आप बड़ी गाड़ी के साथ आपको देखना पड़ता था कि मैं यहाँ पर आऊँ कि नहीं आऊँ, मैं मिडिल लेन में ही रहता हूँ, मैं ट्रैफिक में चला रहा हूँ तो मुझे थोड़ा सा आराम से चलाना पड़ता है। आप एक्सप्लॉइट कर सकते हैं थोड़ी सी गैप्स को, and at the same time आप एक और चीज़ जो है वो है कि आपको रुकना ज़्यादा नहीं पड़ता when it comes to letting other cars in, क्योंकि आपको पता है कि आपकी गाड़ी भी जो है निकल जाएगी उतनी ही स्पेस में। मेरे को ये काफ़ी अच्छा लगा इसके बारे में। अदर देन that जो है मैनूवरेबिलिटी एंड सेटिंग ऑफ की जो स्पीड है, जहाँ पे आपको वो 110 एन एम का जो टॉर्क है हेल्प करता है, it's fine, it's good.
एट द सेम टाइम अगर आप ये गाड़ी सिर्फ सिटी में यूज़ करने वाले हैं, लाइक ट्वेंटी थर्टी किलोमीटर्स या even forty kilometres going to office, coming back from office, मैं एक चीज़ बोलूँगा, you want you can drive this car on sport mode all the time. अगर आप घर पे आके रोज़ चार्ज पे लगाने ही वाले हैं इसको वंस एवरी टू डेज और वंस एवरी थ्री डेज, तो it should ideally not be a problem driving this car in the city. Parking में भी काफ़ी आसान है इसको पार्क करना, वहाँ पर भी जो है आपको इशू नहीं आता। मैं एक चीज़ पॉइंट करना चाहता हूँ कि हाईवे ड्राइविंग जो है, जहाँ पे अगर आपको इसको कोई एक्सप्रेसवे पे लेके जाना है या आपको कहीं पर बड़े हाईवेज पे रोड ट्रिप करनी है, is not something that I will say is advisable. Brakes की अगर हम बात करें तो आगे आपके पास डिस्क ब्रेक्स है, पीछे ड्रम ब्रेक्स है। Again for city driving it really does the job well, there is there are no problems there at all. अगर मैं बात करूं ओवरऑल uh, जो मेरे को विजिबिलिटी है, ईज है ड्राइविंग का, वो मेरे को यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगता है। You feel like you are driving something that's little bit more premium and that's a little bit more well made. तो वो जो एक है नॉर्मल अफोर्डेबल हैचबैक की बात अगर करें, जिसके साथ लोग इसका साइज कंपेयर करेंगे, तो बिल्ड जो है वो एक ज़्यादा बढ़िया गाड़ी का है जो मुझे यहाँ पर लग रहा है इसके साथ। सो, ये थी द MG Comet. गाड़ी ऑफ नहीं की मैंने, आप सोच रहे होंगे, बट सिर्फ जैसे ही मैं इसको लॉक करूंगा गाड़ी भी ऑफ हो जाएगी। तो देखा कन्वीनियंस। और मुझे यही सबसे बढ़िया चीज़ लगी that while यहाँ पर हम एक गाड़ी देख रहे हैं जो सॉर्ट ऑफ हमें लग रही कि हाँ it's a small car, इसकी ज़रूरत है क्या सेकेंडरी कार, बट ये देखिए कि this is another take on making urban mobility better. हमने पास्ट में देखा है जैसे कि टाटा की नैनो थी या फिर मारुति की जो स्मॉल अफोर्डेबल हैचबैक्स है, to try and solve the first car problem और the urban mobility problem, but this is a completely different take. ये जो है आपकी लाइफ को बेटर करने का ऑप्शन है। मे बी ये आपकी फर्स्ट कार कभी नहीं हो सकती, बट ये एक सेकेंडरी ऑप्शन रह सकता है आपके लिए, एंड ऑप्शन जो आप सिर्फ सिटी में ही इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर जैसे मैंने बताया रेंज is decent, उसके अलावा आपके पास यहाँ पर जो फीचर्स हैं वो आपकी लाइफ को काफ़ी अच्छा एड करते हैं, एंड आपके पास कन्वीनियंस फैक्टर बहुत है of parking this and driving this in traffic. तो क्या आपको लगता है ये आपको गाड़ी कंसिडर करनी चाहिए? Obviously the big thing comes, कितने की है ये। स्टार्टिंग जो प्राइस होगा वो कम होगा। ऑब्वियसली ईवी के खरीदने के अपने बेनिफिट्स है with registration and running costs in the future. आप हमें फॉलो कीजिए ऑन Instagram, Facebook, Twitter, वहां पर भी आपको पहले चाहिए जो न्यूज़ वो मिल जाएगी। सो द MG Comet, मुझे कमेंट से बताइए आपको ये गाड़ी कैसे लगी। Will you consider this as a car over the existing options available in the market? मुझे बताइए। And at the same time इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जिनको आपको लगता है एक गाड़ी की ज़रूरत है, बट वो ट्रैफिक हो गया या फिर पार्किंग के इश्यूज हो गए और running cost and just the general maintenance of a car, उससे वो लोग भागते हैं। क्या वो लोग को ये गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं? Let me know in the comments and at the same time take care, drive safe. मिलेंगे फिर से।